नमस्कार दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ बेशन के गट्टे की सबजी और हाथ पोई रोटी जिसे पनपती रोटी भी कहते हैं, ये दोनों रस्पी ट्रेडिशनल होने के साथ साथ टैम्टिंग भी हैं, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं पहले हम हाथ पोई रोटी बनाने के लिए आटा तैयार करेंगे, इसके लिए मैंने चार कप गेहूं का आटा लिया है, और आटा गूनने के लिए एक गिलास पानी लिया है आप चाहें तो गेहूं के आटे के साथ बेशन या मक्के का आटा भी मिला सकते हैं, और इसमें नमक, आजवाइन, कसूरी, मेथी भी एड़ कर सकते हैं मैं इसे सिर्फ गेहूं के आटे के साथ बना रही हैं इस रोटी का आटा नॉर्मल आटे से थोड़ा सकत गूंदा जाता है अब इसे 10-15 मिनट साइड में रेस्ट के लिए रख देंगे और इतना आटा गूनने में एक गिलास पानी में एक टेबिल स्पून पानी बच गया है अब मैंने आटे को दूसरे बरतन में शिफ्ट कर दिया है और सेम बरतन में मैंने एक कप बेशन लिया है आधा टीस्पून अजवाइन लिया है जिसे क्रश करके डाल दिया है आधा टीस्पून हल्दी लिया है आधा टीस्पून जीरा मसाला लिया है दो टेवेल स्पून घी लिया है और दो टेवेल स्पून दही लिया है लास्ट में थोड़ा सा नमक एट कर देंगे और इन सब को अच्छे से मिला लेंगे बेसन का आटा गूनने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप पानी लिया है और अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर बेसन गूनना शुरू करेंगे बेसन का आटा बहुत जल्दी गीला हो जाता है इसलिए इसमें पानी बहुत साफधानी से एट करें और अब इसे 6-7 मिनट अच्छे से मसलना है ताकि गटे बहुत सौफ्ट बने अगर बेसन को अच्छे से नहीं गून देंगे तो गटे पानी में जाकर फट सकते हैं बेसन थोड़ा सा स्टिकी होता है इसलिए उसे हास से छुड़ाते हुए आटे को गून ले आटे को मैंने लगबग 8 मिनट तक गून दिया है और इतना आटा गूनने में सिर्फ 3 टेविल स्पून पानी खर्च हुआ है मैंने आटे में से थोड़ा सा पोर्शन निकाल लिया है और इस तरीके से हतेली पे रोल करके दोनों साइट से बराबर कर लिया है और अब इसी तरीके से हम सारे लॉक तयार कर लेंगे यहां मैंने दो कप पानी को लो फ्लेम पे गरम होने के लिए चड़ा दिया है पानी उबल गया है तो अब हम इसमें गटे को वन बाई वन करके डाल देंगे कभी भी ठंडे पानी में गटे ना डालें नहीं तो वो अच्छे से पकते नहीं है अब हम इसे ठीक से पकाने के लिए चार-पांच मिनट के लिए कवर कर देंगे और बीच-बीच में खोल कर देख लेंगे चार मिनट हो चुके हैं तो हम ढककन हटा देते हैं और ये देखिए ये गटे अभी पूरी तरीके से नहीं पके हैं तो हम दो-तीन मिनट के लिए इसे फिर से कवर कर देंगे तीन मिनट हो चुके हैं गटे के ऊपर बबल दिखने लगे हैं इसका मतलब है ये पक चुके हैं कुल मिलाकर गटे को पकने में आठ से दस मिनट लगते हैं क्यूंकि मैंने ढखकर पकाया है इसलिए ये जल्दी पक गए हैं तो अब हम इसे चान लेंगे गटे को इस तरीके से चान कर पानी से अलग कर लेंगे और पानी का यूज हम ग्रेवी बनाने में करेंगे ये थोड़े से ठंडे हो गए हैं तो अब इसे छोटे-छोटे पीस में काट लेंगे ये बहुत सॉफ्ट हैं इसलिए ये इतने आराम से कट जा रहे हैं इसी तरीके से हम सारे पीसिस काट लेंगे अब हलका सा इसे फ्राई कर लेंगे तो मैंने लो फ्लेम पे गैस पे कडाई को चड़ा दिया है और उसमें एक चम्मच रिफाईन डॉयल डाल दिया है थोड़ा सा तेल गरम होते ही हम इसमें गट्टे डाल देंगे और इसे देर दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे वैसे तो ये स्टेप टोटल आप्शनल है लेकिन फ्राई करने से इसका टेस्ट और बढ़ जाता है अब सबजी बनाना शुरू करते हैं तो मैंने सेम कड़ाही में 4 टेबिल स्पून मस्टर्ड ओल डाला है आप चाहें तो रिफाइंड ओयल या घी भी डाल सकते हैं और तेल के गरम होते ही आधा चम्मच जीरा डाला है दो हरे मिर्च को बारिक काटके डाल दिया है और एक चम्मच जिंजर गारलिक पेस्ट डाला है आप चाहें तो अद्रक और लैसुन को चौप करके भी डाल सकते हैं जिंजर गारलिक पेस्ट को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और इसके बाद हाफ टी स्पून हिंग डाला है एक टेबिल स्पून कसूरी मेती को क्रश करके डाल देंगे इस सब्जी में कसूरी मेती का स्वाथ बहुत अच्छा आता है अब मैंने दो प्याज को चौप कर लिया है इसे भी डाल देंगे और प्याज को ट्रांसलूसेंट होने तक फ्राई करेंगे अगर आप प्याज और लैसुन नहीं खाते हैं तो इसके भी कर सकते हैं और केवल जीरा और हिंग डाल कर ये सब्जी बना सकते हैं प्याज पारदर्शी हो चुकी है तो मैंने इसमें दो टमाटर की प्यूरी बना कर डाल दिया है टमाटर डालने के बाद प्याज और टमाटर सब को फ्राई कर लेंगे और इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है नमक आप अपने स्वाध अनुसार डालें और अब हम इसे 3-4 मिनट के लिए कवर कर देंगे 4 मिनट हो चुके हैं तो कडाई का ढखकन हटा देते हैं तमाटर अच्छे से पक चुका है तो अब हम इसमें मसाले एट करेंगे मसालो को मैंने दही के साथ डाला है ताकि दही फट न जाए तो मैंने यहां आधा कप दही लिया है इसे अच्छे से फेट लिया है और इसमें 1 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून पिसी धनिया, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मेच और 1 टीस्पून जीरा मसाला डाला है मसालो को दही में खुब अच्छे से मिला लेंगे और अब थोड़ा थोड़ा करके दही को कडाही में डालेंगे और चलाते जाएंगे गैस की फ्लेम लो रखेंगे और इसे लगतार चलाते जाएंगे ताकि दही फट ना जाए और साथ ही मसाले भी फ्राई हो जाएंगे अब मैंने दही वाली कटोरी में ही गट्टे वाला पानी डाल कर ग्रेवी बनाने के लिए एड़ कर दिया है पानी को बराबर चलाते हुए बॉल कर लेंगे और जब पानी में अच्छा उबाला जाएगा तो गट्टे के पीसिस को डाल देंगे इसके बाद सब्जी को 4-5 मिनट ढख कर पकाना है पांच मिनट हो चुके हैं तो ढखकन हटा देते हैं और ये लीजिए गट्टे की सब्जी तयार है तो मैंने इसमें एक टी स्पून गरम मसाला एट कर दिया है और थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दिया है यदि किसी दिन आपके पास सब्जी ना हो या सब्जी खाने की इच्छा ना हो तो आप इस गट्टे की सब्जी को बना सकते हैं ये बहुत टेस्टी लगती है तो चलिए अब हाथ पोई रोटी बना लेते हैं आटे को थोड़ा सा मसल लिया है आटे में से थोड़ा थोड़ा पोर्शन निकाल कर इस तरीके से लोई काट लेंगे इसकी लोई नॉर्मल रोटी की लोई से थोड़ी बड़ी होती है तो मैंने यहाँ पे चार लोई काट ली है तो चलिए, रोटी बनाना शुरू करते हैं, इस रोटी को बनाने में हम बेलन और चकले का यूज नहीं करेंगे, लोई को इस तरीके से हाथ पे लेकर बीच से फ्लैट कर देंगे, और फिर उंगली और अंगुठे की सहायता से इसे घुमाते हुए बढ़ाते जाएंगे, और अब दोनों हाथों में पानी लगाकर इसे बढ़ाते जाएंगे, बीच में आटा मोटा न रह जाएंगे, इसलिए इसे हर तरफ से बराबर करते जाना है, और अब दोनों हाथों की सहायता से इसके साइज को बढ़ा लेंगे, ये नॉर्मल रोटी की तुल्ला में इसी मोटी होती है, तो मैंने इसे बना लिया है, अब चलते हैं सेखने के प्रोसेस में, तवा गरम हो चुका है, तो रोटी को इस पे साबधानी से डाल देंगे, रोटी बनाने के लिए गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे, मैंने अभी गैस की फ्लेम मीडियम कर दी है और पलटने के बाद इसे लो कर देंगे हाई फ्लेम पे रोटी बनाने पे रोटी जल भी सकती है और अंदर से कच्ची भी रह सकती है रोटी को पलट दिया है कि दूसरे साइड से रोटी पक चुकी है तो अब हम रोटीको तो direct flame पे सेकेंगे, medium flame पे रोटी को पुलट पलटके अच्छे से पका लेंगे और ये देखिए कितनी अच्छी रोटी सिकर तैयार है तो इसी तरीके से हम बाकी की रोटी भी बना लेंगे, रोटी को बीच से बराबर करते हुए उगली और अंगुठे की सहायता से बढ़ाते जाना है और दोनों हातों में पानी लगा कर इसे बना लेना है रोटी को तबे पे डालने के बाद इसकी फ्लेम बढ़ा देनी है और रोटी को low to medium फ्लेम पे पकाना है जब इसका दूसरा साइट पक जाएगा तो उसके बाद हम फ्लेम पे रखकर सेंख लेंगे ये रोटी ज्यादा तर रूरल एरिया में छूले पे बनाई जाती है और ये इतनी टेस्टी होती है कि इसे आप अचार के साथ और चटनी के साथ भी खा सकते हैं यहां मैं रोटी के ऊपर थोड़ा सा घी लगा कर गट्टे की सबजी के साथ सर्व कर रही हूँ बेशन के गट्टे की सबजी चावल के साथ भी बहुत टेस्टी लगती है दोस्तों आपको ये रस्पी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएं और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपिया चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करना ना भूलें साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे आपको मेरी नई रस्पी की नॉटिफिकेशन मिलते रहें धन्यवाद